पूरियर जंग पूरियर जंग कर ओनलाइन वे ऑफलाइन प्रिक्षा में सेटिंग करवा कर प्रिक्षार्थियों से लाखो रुपे लेकर नोक्री लगवाने का धंदा करने वाले गिरों के साथ सदस्चा को गिरफतार किया है जिस में से चार आरोपी हर्याना के सोनीपत जिला से और तीन आरोपी राजिस्तान के विभिन जिलों से सामिल है स्टेफ पुलिस के मताबित यह गिरों वर्ष 2013-2014 से ओनलाइन वे ओफलाइन प्रिक्षा में सेटिंग करके SSC, CHSL, MTS, Railway Color, NET, IIT, Sipai, वे, Interrance प्रिक्षाव में प्रिक्षार्तियों से लाखो रुपे लेकर प्रिक्षा को पास वे नोकरी लगवाने का धंदा करते थे अशोक उर्प शोकी का नेटवर्क जैपूर, दिल्ली, हरियाना, पंजाब, विहार, आधी, राज्यों में बिछा हुआ है जो अशोक वे उसके सातियों द्वारा पानिपत, मोहाली, नागपूर, गन्नो और सोनिपत में लैब कर रखी है जो परतेक लैब में 300 से 400 कंप्यूटर प्रियोग में लाए जाते हैं गिरफतार आरोपियों अशोक मोनू आसीस को जिला आदालत में पेश कर पुलिस रिमान पर लेकर गहन पूस्ताच की जाएगी गिरफतार आरोपियों से पुलिस ने 10 मोबाइल फोन, 6 लैप्टोप और 103 पैन ड्राइव, 3 हाट डिस्क भी ब्रामद की है गिरफतार आरोपियों पर पुलिस द्वारा इनाम भी गोशित किया हुआ था जिसमें असोक कुमार उर्फ सोकी पर 1,00,00 रुपए, मोनु उर्फ डाक्तर पर 50,000 रुपए पुलिस अब गिरफतार आरोपियों से यह पूस्ताच भी कर रही है कि आखिर अब तक वह रुपए लेकर कितने लोगों को अपना सिकार बना चुके हैं और गलत तरीके से लोकरी पाने वालों लोगों पर भी कारवाई की जाएगी अधिक जानकारी के लिए आईए बात करते हैं महेश शेरोन डियस पी स्टेफ हर्याना से उनका इस गटना के बारे में क्या कहना है जिन में से असोग और सोपी जो की पहले भी एक मामला बेवानी में दर्ज हुआ है और इस पर इनाम भी है एक लाग का इनाम असोग के उपर है और मॉलों के उपर पचास जा रुपे का इनाम है सर यह कौन सी कौन सी परिक्षा है दिलवाते हैं यह आई-ई-टी जेई और विजियल नेट गेम्स की भी एस्बी आई की बी और इन में काफी सारी हैं इस तरह की परिक्षाएं हैं रेलवे की परिक्षाएं हैं तो इस तरह की परिक्षाएं दिलवाते थे इन में यह ऑफ लाइन ऑन-लाइन दौनों तरह ऐसी करते थे पहले इनका जो अफ लाइन का था तो उसमें किसी अब इन से हमारे को लैप्टॉप बरामत हुए हैं काफी सारे छेतों लैप्टॉप हैं दस होन हैं करीब 130 के आसपास इनका पेंड्राइब मिले हैं कुछ चेक मिले हैं कुछ बहुत साही लोगों की अलग-अलग आईडी मिली हैं इनके पास से और भी कुछ डॉक्मेंट्स है जिसमें से हमने कल तीन बंदों को आठ दिन के रिमांड बे लिया हुआ है वकी चार को हम आज पेज करेंगे उनका इपले से रिमांड लेंगे आगे इसमें जो भी इन्वेस्टिगेशन में और ची जाएंगी उनके बारे में आपको अवर्ट कराएं सर्पर्थम जाच में क्या खुलासा हुआ है कि अब तक कितने लोगों को यह इस तरह से अब तक करीब 400-500 लोगों को तो मतलब इन्हों ने यह एक्जाम दिलाया है कुछ लोग वाई-चान्स फेल हो गया हूंगे अधर्वाइस इन्होंने सारे काम अपने सक्सेस्रेट रहा है इनका अच्छा हमारे वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चाइनल को सब्सक्राइब जरूर